हेलो दोस्तों स्वागत करता हूं मैं रेस की इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे और एक नए वीडियो में हम आपसे मिल रहे हैं फिर क्लास 11 का ये वीडियो है और हम पढ़ने जा रहे हैं पायलोजिकल क्लासिफिकेशन बैक्टीरिया पढ़ रहे थे मोनेरा पढ़ रहे थे ठीक है बिसिकली हम क्या पढ़ रहे थे मोनेरा पढ़ रहे थे तो हम मोनेरा में बैक्टीरिया की बात किये थे निउट्रिशन की बात किये थे economic importance की बात किये थे और हमने देखा था कि दो तरह के बैक्टीरिया होते हैं एक होता है यू बैक्टीरिया और एक होता है आरकी बैक्टीरिया तो दोस्तों जब है वो different है इनकी जो cell wall है इनका जो habitat है वो different है चलिए तो जब हम आगे की बात करेंगे तो इनको हम कहते है oldest living fossil अब देखिए fossil क्या होता है fossil का मतलब होता है जो बहुत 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 साल पहले से हैं और आज तक जिन्दा है और वो भी कैसे है living है ठीक है तो अब क्या होता है सुनिए गार की बैक्टीरिया की एक बहुत रोचक कहानी मैं आपको सुनाता हूँ जब यह पृत्वी बनी evolution हुआ जब आप evolution पढ़ोगे class 12 में आप evolution पढ़ोगे 7th chapter है class 12 का 7th chapter है evolution विकास तो आप उसमें पढ़ोगे कि इस पृत्वी का निर्माड कैसे हुआ आप एक concept भी देखते होगे आपने कई सारी movies में देखा होगा कि एक बहुत बड़ा गोला था वो गोला टूटा छोटे छोटे भागों में टूटा और बहुत सारे भागों में टूटा तो वो ग्रह बने और एक बड़ा गोला जो बच गया वो क्या बन गया वो सूर्य बन गया तो जैसे सूर्य तप रहा था वैसे ही वो सारे तप रहे थे तो अब क्या हुआ धीरे धीरे तपते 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 धीरे धीरे क्या हुआ बारिश होना सुरू हुई और बारिश भी हुई तो वो बहुत गर्म हुई यानि जो पानी जमीन पर इकठा हुआ होगा वो भी बहु पानीग अर उसमें जो बैक्टीरिया ग्रोह हुए उन बैक्टीरिया हमने क्या कहा और एक लिडुद। यानि वो तब झब धर्ती बनी पहली बार और जो पहले और गयानिजम का फॉरमिशन हुआ वो पहले organisms कौन थे और की बेक्टीरिया थे और इसी लिए हम इनको क्या कहते हैं oldest living fossil क्या कहते हैं oldest living fossil अब जैसे देखिए जो normal bacteria होते हैं उनकी cell wall किसकी बनी होती है उनकी cell wall बनी होती है muramic acid और peptidoglycan की लेकिन इनकी cell wall muramic acid और peptidoglycan की ने बनी होती है वो different components होते हैं जो इनकी cell wall का formation करते हैं तो आप धिहान देंगे कि R की bacteria है क्या आर की bacteria का मतलब जो harsh condition में transformative करें किस condition में harsh condition में harsh condition में में जो survive कर जाए उसको हम क्या कहेंगे ऊसको हम कहेंगे और की bacteria क्या कहेंगे और की bacteria तो इतनी बात समझ में आई basic 사Ann आइडिया कि आर की bacteria किसको खएंगे आप देखिए जब और की bacteria का classification हुआ तो R की bacteria को हमने तीन classes में define कर दिया कितने classes में three types के हमने R की bacteria करें पहला जो R की bacteria था वो था methanogenes क्या था methanogenes क्या था methanogenes दूसरा था thermophiles क्या था thermophiles तीसरा क्या था तीसरा था hellophiles अब देखिए समझेगा इसकी कहानी बड़ी रोचक है जो methanogenes थे ये क्या थे ये methane के production में helpful थे किसके production में hello fall थे methane के production में कौन helpful था methanogenes और यह कहां पाए जाते थे ruminants के gut में किसके gut में ruminants के gut में जो eightels होते हैं उनके gut में आप जब देखेंगे तो उसमें क्या पाय जाएएंगे उसमें पाया जाएगा यह methanogen इसी की वज़र से उनके गोबर से हम क्या बना पाते हैं methane gas का production कर पाते है यानि जो bio gas है जो गोबर gas है उसके production में कौन helpful होता है यह methanogens helpful होते हैं ठीक है अगर हम इसके example की बात करते हैं तो example हम लिख सकते हैं methanococcus क्या लिख सकते हैं methanococcus और methanobacterium क्या लिख सकते हैं methanococcus और methanobacterium बोलो भई इतनी बात समझे पहला type आपको समझ में आ गया यानि methane के production में जो helpful हो उसको हम क्या कहेंगे methanogens यानि जब भी methane का production होगा किसका production होगा methane का production होगा तो हम उस तरह के bacteria को क्या कहेंगे methanogens कहेंगे क्या कहेंगे methanogens कहेंगे इतनी बात समझ में आ गए हाँ सरी इतनी बात तो आपने समझा दे अब आगे की बात करें हम thermophiles की बात करें किसकी बात करें thermophiles तो thermophiles का मतलब ये बहुत high temperature पे भी survive कर सकते हैं कितने बहुत high temperature जैसे 80 degree Celsius कितने degree Celsius? 80 degree 80 to 100 degree Celsius पे ये survive कर सकते अगर हम pH की बात करें तो low pH, अगर 2 pH है तो बहुत highly acidic हुआ 2 pH है तो highly acidic हुआ तो ये acidic condition में भी survive कर सकते हैं और इसका example जब हम लिखते हैं तो हम लिखते हैं thermo acidophiles क्या लिखते हैं? thermo acidophiles यानि बहुत गर्म भी और बहुत अमली अभी यानि बहुत गर्म भी और बहुत अमली है आई बास समझ में बोलो भाई यानि जो बहुत ज़ादा high temperature पे survive कर जाए उत तरह के bacteria को हम क्या कहते हैं? thermophiles क्या कहते हैं? thermophiles तो आप सार ये hellophiles क्या है? देखो जब हम hellophiles की बात करते हैं तो जो बहुत saline environment में रहे किसमें रहे? saline saline क्या होता है? बहुत नमकीन अब ये saline environment कहां पाए जगा? seas में? oceans में? तो यहां क्या होता है? यहां बहुत saline environment होता है बहुत नमकीन वातावडर होता है हर चारो तरफ नमकीन ही नमकीन है नमक ही नमक है नमकीन नमक ही नमक है तो उस तरह के bacteria को हम क्या कह देते हैं? उस तरह के bacteria को हम कहते हैं Hello files, क्या कहते हैं? Hello files, इतनी बात आपको समझ में आ गए कि बोले, हाँ या ना आ गए होगी बात समझ में तो इतनी बात हम note करेंगे यह R की bacteria की बात थी आप note करिए फिर हम you bacteria के बारे में हम पढ़ते हैं, तब इतना note कर लीजिया चलिए, note हो गया होगा तो R की bacteria क्या है? True bacteria नहीं है क्यों true bacteria नहीं है? क्योंकि बहुत harsh condition में रह ले रहा है चलिए ज़र अच्छा bacteria किस kingdom के है यह तो नहीं बूले ना आप लोग bacteria किस kingdom के है यह याद रखिएगा, यह बहुत basic question है कि bacteria किस kingdom के bacteria monerans के है मैं आपको पढ़ा रहा हूं, monera तो monerans के ही होंगे अब हम पढ़ते हैं you bacteria, क्या पढ़ते हैं? you bacteria you bacteria का मतलब true bacteria true bacteria का मतलब जिनका cell wall किसका बना हो muramic acid का बना हो और peptido glycan का बना हो plus peptido peptido glycan plus peptido glycan चलिए इदनी बात आपको समझ में आ गए तो इसमें हम पहली बात करेंगे cyanobacteria की किसकी बात करेंगे cyanobacteria cyanobacteria को ही हम BGA कहते हैं क्या कहते हैं? BGA BGA का मतलब हरित नील सैवाल blue green algae क्यों कहते हैं इसको हम algae क्योंकि ये oxygenic photosynthesis करता है ये photosynthesis करता है क्या bacteria photosynthesis कर सकते हैं? हाँ और उसका example है cyanobacteria BGA इसको हम क्या कहते हैं? blue green algae तो आप याद रखेंगे जो ये cyanobacteria है ये blue green algae है तो हमने इसको algae में क्यों रखा? algae में क्यों नहीं रखा सर? क्योंकि ये plant जैसे character show नहीं कर रहा था और bacteria जैसे character show कर रहा था इतनी बास समझ में आई आई बास समझ में इसका जो chromosome इसका जो nucleus था जो chromatid था वो scattered form में था जैसा की bacteria में होता था बोल बाई इतनी बास समझ में आई? हाँ या ना? ठीक है? तो ये क्या है? किसमे help करता है? जैसे देखो जो ये blue green algae होता है ये nostalk का अगर हम बात करते हैं तो ये nitrogen fixation में help करता है किसमे help करता है? nitrogen fixation ये जो nostalk है ये आपको धान के खेतों में मिल जाएगा जब धान aquatic जब धान जब हम लगाते हैं जब ग्रो करते हैं तो बहुत ज़ादा पानी की आवशक्ता पड़ती है और वो पानी में ही ये ग्रो करते हैं और इस तरह के bacteria को हम कहते हैं blue green algae blue green algae और उसका example हमने लिख लिया क्या nostalk क्या लिख लिया अब इनका जो asexual reproduction होता है वो बनता है binary fusion fragmentation heterocyst और homogonia hormogonia जब हम इसके economic importance की बात करते हैं तो आप जानेंगे user soil क्या आता है user soil user soil user soil का मतलब होता है banjar bhoomi क्या होता है banjar bhoomi banjar bhoomi को अगर हमको उपजाओ बनानी है तो हम syno bacteria का उपयोग कर सकते किसका उपयोग कर सकते है syno bacteria का उपयोग कर सकते चलिए next हम बात करने वाले है mycoplasma की किसकी बात करने वाले इसी में बात करेंगे माइको प्लाजमा के, यू बेक्टीरिया में ही, तो गिस्कोप्लाजमा जो है बड़ा अनोखा जीव है, इसको जो डिस्कवर्ड किया था, E.E. नॉकाड और E. रॉक्स, किसने? E. नॉकाड और E. रॉक्स ने इसको discovered किया था और यह दोनों French scientist थे और इन्होंने क्या किया कि एक cattle जो होता है गाय थी वो pleuroneumonia हो गया था उसको क्या हो गया था pleuroneumonia और उसका जो causative agent था वो mycoplasma था कौन था mycoplasma देखिए जो mycoplasma है यह disease cause कराता है और इसमें क्या होता है कि इसको हम mycoplasma को ही smallest living cell भी कहते हैं अगर सबसे छोटी जीवित कोशिका की जब हम बात करते हैं तो उसमें हमारे पास mycoplasma आता है इसकी size सबसे छोटी होती है living cell की अगर हम बात करते हैं जीवित कोशिका की तो सबसे छोटी जीवित कोशिका कौन सी है? Mycoplasma है और दो scientist knocker और rocks कौन? Knockard और rocks ये knockard है और rocks है इन्होंने क्या किया कि ये दोनों French scientist थे और ये एक जो cattle है गाय थी उसको pneumonia हो गया तो उनका जो fluid निकलता है लंग से उसको निकाला और उसमें देखा कि ऐसे organisms पाए जा रहे हैं इसलिए उन्होंने इसको PPLO भी कह दिया क्या कह दिया PPLO PPLO का मतलब pleuro pneumonia like organism pleuro pneumonia like organism pleuro pneumonia like organism यानि pleuro pneumonia जो cause कर दे वो क्या है mycoplasma ये बात किस ने कही rocks ने कही और हम इसको PPLO भी कहते हैं समझें समझें और इसको mycoplasma जो है वो noak ने कहा था किस ने कहा था noak उसके पहले इसको हम क्या कहते थे है PPLO PPLO से आज भी question आते हैं कि PPLO हम किसको कहते हैं तो आप यह जाने है कि mycoplasma को हम क्या कहते हैं PPLO और हम जब इसकी बात करते हैं कि इसको हम joker of the plant kingdom भी कहते हैं क्या कहते हैं jokers of the plant kingdom jokers of the plant kingdom क्यों कहते हैं क्योंकि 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 यह जो है बहुत छोटे हैं जैसे 0.3 to 0.5 micrometer के होते हैं और यह बिना और गयानिजम के भी बिना oxygen के भी और गयानिजम बोल रहो बिना oxygen के भी यह survive कर सकते हैं तो यह कैसे हैं jokers of the plant kingdom है और जितना simple इनका structure है उतना ही complex इनका behavior है जितना simple इनका structure है उतना ही complex इनका behavior प्लांट में भी disease cause करते हैं जैसे potato में witch broom cause करते हैं और brinjal में little leaf disease cause करते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा तो यह बात हो गई मोनेरा की और kingdom मोनेरा यहां पर खतब होता है तो हम मोनेरा में क्या क्या पड़े एक बार रिवीजन करेंगे मोनेरा क्या होता है prokaryotic होता है unicellular होता है prokaryotic का मतलब जिसमें incipient nucleus पाया जाएं मोनेरा में हम bacteria के बारे में पड़ते हैं बैक्टीरिया दो तरह के होते हैं कि आर्की बैक्टीरिया होता है और एक यू बैक्टीरिया होता है आर्की बैक्टीरिया क्या होता है आर्की बैक्टीरिया का मतलब साथ जो पहले से हमारे साथ रह रहे हैं जो बहुत खार्स कन्डिशन में रह सकते हैं जहां कोई न रह सकता वहां कर वहां आरकी बैक्टीरिया । जैसे खौलते हुए पानी में बहुत ज़ादा नमक यहां वहां पाएंगे जाएगे मिथेन ज्यादा हो वहां पाए जैंगे आप थोड़ी से सब्सक्राइब कि यह उसका यूस हम करते हैं समझे तो क्या होता है कि जहां कोई न चाहे वहाँ कौन आरपी बेक्टीरिय है हर जगह यह पाया जाएगा जहां कोई नहीं सर्वाइब कर सकता, वहां आर्की बेक्टिरिया सर्वाइब कर सकते है यू बेक्टिरिया में हमने बात की साइनो बेक्टिरिया की जो फोटो सेंटिक बेक्टिरिया है और इसको हम BGA कहते हैं, ब्लू ग्रीन अलगी कह देते हैं ठीक है, तो BGA क्यों कहते हैं, क्योंकि ये photosynthesis करते हैं, oxygenic photosynthesis, कौन करेगा, bacteria, कौन, saino, और इसका example क्या होगा, क्योंकि ये बिना oxygen के भी survive कर सकता है, आपको आज की बात हमारी समझ में आई होगी, आसा करता हो, और अगर आपको कोई doubt हो, तो आप पूछेंगे, और next turn पे हम स्टार्ट करेंगे, किंग्डम प्रोटेस्टा, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्का.